क्या आप सभी अपने लक्ष्य को प्राप्त करना चाहते हैं?
Do you all want to achieve your goal? Material goal હોય કે સ્પિરિચ્યુઅલ ગોલ હોય, પણ કોઈ પણ goal, do you want to achieve it?
भौतिक लक्ष्य या आध्यात्मिक लक्ष्य, कोई भी लक्ष्य, क्या आप उसे प्राप्त करना चाहते हैं? हाँ, तो आपको अपने जीवन को अपने लक्ष्य की ओर केंद्रित करने की आवश्यकता है।
Yes. You need steer your life goal.
कोई जादू होने वाला नहीं है, कोई चमत्कार होने वाला नहीं है।
No magic is going to happen. No miracle is going to happen.
चाहे किसी की कृपा दृष्टि और दिव्य दृष्टि या करुणा दृष्टि हो, इन सबसे कुछ होने वाला नहीं है और ना ही कुछ अपने आप होगा।
કોઈની અમી દ્રષ્ટિને, દિવ્ય દ્રષ્ટિને, કરુણા દ્રષ્ટિ, nothing has happened to happen and nothing is going to be automatic.
आपको अपने जीवन को अपने लक्ष्य की ओर केंद्रित करने की आवश्यकता है।
You need to steer your life towards your goal.
यदि आप अपने जीवन को अपने लक्ष्य की ओर केंद्रित करना चाहते हैं तो आपको क्या करने की आवश्यकता है?
So when you have to steer your life towards your goal, what you need to do to bring about a macro transformation, you need to start with micro transformation.
बड़ा बदलाव लाने के लिए आपको छोटे-छोटे बदलावों से शुरुआत करनी होगी। सभी को बड़ा बदलाव चाहिए, आत्मज्ञान चाहिए, रूपांतरण चाहिए, परिवर्तन चाहिए, लेकिन छोटे-छोटे कदमों से शुरुआत करनी नहीं है।
બધાને મેક્રો ટ્રાન્સફોર્મેશન જોઈએ છે, આત્મજ્ઞાન જોઈએ છે, રૂપાંતરણ જોઈએ છે, ટ્રાન્સફોર્મેશન જોઈએ છે, પણ બેબી સ્ટેપ્સથી સ્ટાર્ટ કરવું નથી.
आपको शुरू ही करना है बड़े कदम से।
તમારે સ્ટાર્ટ જ કરવું છે મોટા સ્ટેપથી. થશે ત્રણ દિવસ, ચોથા દિવસ, because you are taking a giant step and that is not right.
होगा तीन दिनों तक, चौथे दिन नहीं, क्योंकि आप बहुत बड़ा कदम उठा रहे हैं और ये सही नहीं है। डाइटिंग करने के लिए क्या सीधे भूखे रह जाना चाहिए, मांस खमन करना चाहिए?
Dieting માટે સીધા ભૂખ્યા રહી જવાનું, માંસ ખમણ કરવાનું, થોડું થોડું ઓછું કરતા જવાનું.
नहीं, थोड़ा थोड़ा कम करते जाना चाहिए।
એમ કરતા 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 now your stomach is not asking for more.
ऐसा करते रहोगे तो आपका पेट आपसे अब और मांग नहीं करेगा। लेकिन सीधा पहले ही दिन ऐसा करोगे ना तो ऐसा होगा कि एक दिन बहुत सुंदर डाइटिंग करो और दूसरे दिन आपको ऐसा लगे कि सब चीज से भरपूर पकवान ही चाहिए मुझे।
પણ સીધું ફર્સ્ટ ડે તમે કરો, એક દિવસ આમ સરસ ડાયટિંગ કરો ને બીજા દિવસ એમ કે બધી ચીઝી સ્ટફ જ જોઈએ મને. સ્પ્રિંગ ઇફેક્ટ, ટેન્ટ્રમ સ્ટાર્ટ થઈ જશે મનના, રિટ્રીટિંગ સિન્ડ્રોમ સ્ટાર્ટ થઈ જશે.
स्प्रिंग इफेक्ट, नखरे शुरू हो जाएंगे मन के, डाइटिंग छोड़ देने के लक्षण शुरू हो जाएंगे।
બે બે કલાક ધ્યાન કરવા બેસે ને ચોથા દિવસે કે હું ધ્યાનથી કંટાળી ગયો છું.
यदि आप दो-दो घंटे ध्यान करने बैठेंगे ना तो चौथे दिन आप कहेंगे कि मैं ध्यान से ऊब गया हूं। इसलिए आपको छोटे-छोटे कदमों से शुरुआत करनी होगी।
એટલે you have to start baby step. કોઈને માવા બાવાની આદત હોય ને, આખા દિવસમાં તું કેટલું ટોબેકો કન્ઝ્યુમ કરે?
यदि किसी को तंबाकू खाने की आदत हो तो उससे मैं पूछता हूं कि पूरे दिन में तुम कितना तंबाकू खाते हो, तो बोले इतना।
કે આટલું.
उसे एक डिब्बे में भरें और अपने मन से कहें कि इस डिब्बी से ज्यादा तुम्हें आज नहीं मिलेगा।
એ ડબ્બીમાં ભરે અને તારા મનને કહે કે આ ડબ્બીથી વધારે તને આજે નહીં.
आपको पता है फिर क्या हुआ?
You know what happened?
उसने ऐसा करना शुरू किया और सोचने लगा कि मुझे थोड़ा-थोड़ा बचाना है, क्योंकि इतनी डिब्बी से ज्यादा तो मुझे नहीं खाना है ना।
He already started that કે હવે I want to save, કે આટલી ડબ્બીથી વધારે તો નથી ખાવાનું ને, આટલી ડબ્બી એને આપી, એનાથી વધારે ટોબેકો નથી ખાવાનું એમ.
इतनी छोटी सी डिब्बी उसे दी थी, उससे ज्यादा तंबाकू नहीं खाना था उसे। उसने कहा कि मैं जितना हो सके उतना टालता रहता हूं, जब मन हो जाए तो मैं उससे पूछता हूं क्या बहुत मन है, नहीं तो थोड़ी देर बाद खाऊं क्योंकि ये खत्म हो जाएगा तो फिर क्या करोगे तुम।
એટલે એમ કે હું પસ્તાવ કરું, મન થાય એટલું બહુ મન છે, લંબાવ, કારણ કે પછી આ પતી જશે તો શું કરશે? તો એમ કે અડધી અડધી ડબ્બી બચીને રહે છે.
उसने कहा अब तो आधी डिब्बी बच जाती है। देखो ये प्रगति का कितना सुंदर तरीका है।
See, now this is a beautiful way to progress.
मन के नखरे भी नहीं और ना ही रिट्रीटिंग सिंड्रोम, कुछ भी नहीं।
No tantrums, no retreating syndromes, nothing.
किसी भी आदत को अचानक छोड़ना मुश्किल होता है, फिर चाहे वो गुस्सा हो, चीखना चिल्लाना हो, ये सभी बुरी आदतें हैं।
કોઈ બી આદત સડનલી છોડવી is difficult. પછી એંગર હોય, ધાવલા હોય, યેલિંગ હોય, all that is also bad habits, yelling also.
चीखना चिल्लाना भी, केवल तंबाकू सेवन ही बुरी आदत नहीं है।
Only tobacco is not bad habit.
किश्तों में भुगतान करें,
Pay in installments. But fix your installments.
परंतु किश्तें तय कर ले। किश्तों में भुगतान करना होगा कि मैं सुबह सिर्फ पंद्रह मिनट ही जल्दी उठूंगा, मैं सिर्फ बीस मिनट के ध्यान से शुरुआत करूंगा, मैं इतना ही नित्यक्रम करूंगा, मुझे दो घंटों का नित्यक्रम नहीं लेना है, मुझे सिर्फ पंद्रह मिनट का लेना है।
Pay in installments. કે હું પંદર મિનિટ જ વહેલો જાગીશ, હું વીસ જ મિનિટ મેડિટેશનથી સ્ટાર્ટ કરીશ, હું આટલો જ નિત્યક્રમ કરીશ, મારે બે કલાકનો નિત્યક્રમ નથી લેવો, મારે ખાલી પંદર મિનિટનો લેવો.
उसकी क्वालिटी सुधरेगी तो उसके बाद मैं अगले चरण में जाऊंगा।
એની ક્વોલિટી સુધરે પછી હું નેક્સ્ટમાં જઈશ.
किश्तों में भुगतान करें, लेकिन अपनी किश्तों को निश्चित कर लें।
Pay in installments, but decide your installments.
आप अपने किश्तों को निश्चित नहीं करते हैं, इसलिए अचानक एक दिन आप छह सात घंटों का स्वाध्याय कर लेंगे, फिर अगले सात दिन तक कोई स्वाध्याय नहीं करेंगे।
You don't decide your installments. Like suddenly it is six hours, seven hours of Swadhyay, and suddenly seven days without Swadhyay.
ये स्वीकार्य नहीं है।
That is not acceptable.
ये आप भी कर सकते हैं यदि आप आज ही निर्णय ले तो।
It can be a part of you if you decide.
एक बात समझ ले, सफलता एक दिन में दिखती जरूर है, लेकिन वो एक दिन में प्राप्त नहीं हो सकती।
Understand one thing, success is seen in one day, it's not achieved. You and go slow, baby steps.
आपको धैर्य रखना होगा, धीरे धीरे आगे बढ़ें, छोटे छोटे कदम लेकर।